मेरा नाम S.B. कुंडू है, मैं राची ज्हारखंड का रहने वाला हूँ, लेकिन फिलहाल मैं अपने सन इनलो के घर हैदराबाद में आया हुआ हूँ, यहाँ आने के बाद मैं कॉबीड पोजिटिव हो गया, उसका ट्रीट्मेंट चला, मैं ठीक भी हो गया, अर्थात नेगेटिव भी हो गया, यह मैं मैंना के 3031 में मुझे एक अजीब सा अनुभा हुआ कि जब मैं कुल्ला कर रहा था, तो पानी इधर दाइने तरफ से गिर जा रहा था, मैंने सोचा यह क्या हो गया, मैंने बताया घर में लोगों को, तो डॉक्टर से कंसल्ट भी किया, दो तीन डॉक्टरों से कंसल्ट किया, उन्होंने बताया यह पोस्ट कोबिड सिम्टम है, ऐसा होता है, उसका ट्रीट्मेंट चला डॉक्टर रमेश से, उन्होंने दवा तो दी, लेकिन साथ ही कहा कि, फीजियो थेरेपी करा लेना होगा, और एलेक्ट्रिकल स्टिमूलेशन भी 21 डेज करना होगा, मेरे सानी लौ स्वामिक दत्ता ने बताया, कि यहाँ एक बहुत अच्छे फीजियो थेरेपिस्ट है, डॉक्टर अंजली अकरवाल, उन्होंने मुझे भी ठीक किया है, तो मेरे लिए भी उनसे कंसल्ट करना सुरू किया, मैं उनसे कंटेक्ट किया, उनसे बातचीत हुई, उन्होंने मेरे सिम्टम को देखे और उन्होंने बताया, कि बिल्कुल यह ठीक हो जाएगा, यह 10 दिन का सेशन, 10 सेशन में कंप्लीट होना था, लेकिन उन्होंने एक बात मुझे बताया, कि एलेक्ट्रिकल इस्टिमूलेशन नहीं करना है, फीजियो थेरेपी से ही यह 100 परसेंट ठीक हो जाएगा, उन्होंने थर्ड जून से मेरा सेशन लेना शुरू किया, और तरह तरह कि उस दिन मुझे याद है, 27 एक्सरसाइजेज कराए, आँक के और मुँ के, चुकि मेरा मुँ इस तरह से हो गया था, और आँक, यह दाइने आँक जो है, यह ज़्यादा खुला हुआ था, उन्होंने थेरपी शुरू की, तो एक-एक करके, इस तरह से एक्सरसाइजेज करा करके, मेरे मसल्स को, नर्व्स को वो ठीक करना शुरू की, और संख बजाना, बेलून फुलाना, स्ट्रो में फूंक मारना, यह सभी था, और इससे भी मज़ेदार बात थी, कि इन एक्सरसाइजों में एपल खाना, ग्वावा खाना, गुपचुप खाना, यह भी सामिल, चीविंगम चबाना, यह सब कुछ सामिल था इसमें, और बहुत सारे, करीब सौ से ज़्यादा एक्सरसाइजेज मुझे कराया, और इट आठ दिनों में, मैं समझता हूँ कि अधिकांस भाग, मेरा फिर से नॉर्मल हो रहा है, यह जैसे देखिए, ऐसे मुश्कुराने पर, और पहले मुश्कुराने पर, इस तरशनुता था, तो यह सभी जो हैं, बड़े जादुई धंग से, डॉक्टर अगरवाल ने परिवर्तित कर दिया, मैं धन्वाद देना चाहूँगा, डॉक्टर अंजली अगरवाल को, कि इतने कम समय में, फिर से नॉर्मल की ओर, मुझे ले जा रही हैं, और, जो ठेरपी, जो एक्सरसाइजेज कराएं, वे बहुत ही कारगर हैं, मैं उन्हें फिर से एक बार भेनवाद देना चाहूँगा, कि उन्होंने इतने कम समय में, मुझे नॉर्मल कर दिया, और मैं ये निवेदन भी करूँगा, कि इसी तरह से वे देश के लोगों को सेवा देती रहें, और सब को इसी तरह खुसहाल जीवन जीने में मदद करें थांक यू, थांक यू, थांक यू, दॉक्तर अंजलिय अगर्वाल, थांक यू, अगिन